Good morning everyone, welcome to civil services study यूट्यूब channel पर स्वागत है सभी का। करंट अफेयर्स का एक और टेस्ट लगाते हैं। यह प्रैक्टिस सेट नंबर 260 यूपी PCS के लिए हर दिन प्रैक्टिस करते रहिए, सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं प्रश्न। 11 अक्टूबर को है एग्जाम और यूपीएससी सिविल सेवा का 4 अक्टूबर को प्रैक्टिस करते रहिए प्रतिदिन हर दिन। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। वर्ष 2020 का आर्थिक सर्वेक्षण निम्नलिखित में से किसके द्वारा तैयार किया गया? प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बताइए उत्तर क्या है। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति, निर्मला सीतारमण, कृष्णमूर्ति वी सुब्रमण्यम या फिर नीति आयोग। आर्थिक सर्वेक्षण एकाध प्रश्न बनने की संभावना है, प्रश्नों की संख्या भी तो बहुत है, डेढ़ सौ प्रश्न हैं। Krishnamurthy V Subramanian, option number C है इसका आंसर। तो देखिए, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 31 जनवरी 2020 को संसद में आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया। इस वर्ष का आर्थिक सर्वेक्षण मुख्य आर्थिक सलाहकार कृष्णमूर्ति वी सुब्रमण्यन ने तैयार किया था। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। वर्ष 2019-20 की पहली छमाही में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत दर्ज की गई? प्रश्न इंपॉर्टेंट है ये भी, कितने प्रतिशत दर्ज की गई? एक अनुमान, मतलब एक तरह से देख लीजिए इसको नंबर को, और ये नंबर है 4.8 प्रतिशत, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। ठीक हो गया। तो देखिए, वैश्विक निर्माण, व्यापार और मांग के लिए एक कमज़ोर माहौल के बीच भारतीय अर्थव्यवस्था की गति धीमी हो गई, जिसमें वर्ष 2019-20 की पहली छमाही में जीडीपी की वृद्धि दर कितनी? 4.8 प्रतिशत दर्ज की गई है। इस प्रश्न का उत्तर दीजिए तो विदेशी मुद्रा भंडार 2019 से 10 जनवरी 2020 तक कितने बिलियन डॉलर रहा? एक अनुमानित नंबर याद रखना ये। अच्छा देखिए, तीन सौ, चार सौ, तीन सौ बिलियन डॉलर, चार सौ बिलियन डॉलर, पाँच सौ बिलियन डॉलर, इनमें ऑड कौन सा लग रहा है? ये तो सब सीधे सिंपल नंबर में है, पॉइंट में आ गया। तो ये पॉइंट जो ऑड है लग रहा है ना, मतलब विषम जो है इनमें से चार सौ इकसठ दशमलव दो बिलियन डॉलर रहा। अधिकतर सीधा सीधा नहीं होता है, एलिमिनेट कर दीजिए। चार सौ इकसठ दशमलव दो बिलियन डॉलर रहा 2019 से 2020 के बीच में विदेशी मुद्रा भंडार। आर्थिक सर्वेक्षण 2020 के अनुसार भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार निम्नलिखित में से कौन सा है, बताइए। सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर कंट्री कौन है भारत का, जिसमें आयात भी ज़्यादा और निर्यात भी ज़्यादा? चीन नहीं, संयुक्त अरब अमीरात ये भी नहीं है, हांगकांग भी नहीं है, यूएसए है, अमेरिका, ऑप्शन नंबर ए है। तो देखिए, आर्थिक सर्वेक्षण 2020 के अनुसार भारत के शीर्ष पाँच व्यापारिक साझेदार, सबसे बड़ा है अमेरिका, दूसरा है चीन, तीसरा है संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई, चौथा है सऊदी अरब और पांचवा है हांगकांग।
क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। भारत की बिजली उत्पादन क्षमता 31 मार्च 2019 के तीन लाख छप्पन हज़ार सौ मेगावाट से बढ़कर 31 अक्टूबर 2019 तक कितने मेगावाट हो गई? कितने मेगावाट हो गई? मार्च के बाद अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, सातवें महीने में कितनी मेगावाट बढ़ गई? डबल हो गई क्या? देखिए इतनी भी नहीं बढ़ी है। फिर कितनी हुई है? तीन लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ साठ मेगावाट, तीन लाख चौंसठ हज़ार नौ सौ साठ मेगावाट, लगभग दस हज़ार बढ़ी सात महीने में। तो बिजली उत्पादन की स्थापित क्षमता बढ़कर इकतीस अक्टूबर 2019 को तीन लाख चौंसठ हज़ार मेगावाट हो गई, जो इकतीस मार्च 2019 को कितनी थी? तीन लाख छप्पन हज़ार सौ मेगावाट। इस प्रश्न का उत्तर दीजिए तो आर्थिक सर्वेक्षण 2020 के संदर्भ में कौन सा गलत है इनमें से? पढ़िए, बड़े से बड़े से स्टेटमेंट हैं ये, बड़े बड़े, लेकिन एक आसान सा विकल्प ही आपको जीत हासिल करा देगा इस प्रश्न में। तो पहला स्टेटमेंट है, तैंतीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में से पंद्रह राज्यों में सेवा क्षेत्र का योगदान पचास प्रतिशत से अधिक रहा। दो हज़ार उन्नीस बीस की शुरुआत में सेवा क्षेत्र में सकल प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में मजबूत बेहतरी देखी गई। हाल ही के वर्षों में जारी विश्व बैंक की डूइंग बिजनेस रैंकिंग में भारत की रैंकिंग बद से बदतर हो गई है। मिशन इंद्रधनुष के तहत देश भर के 680 जिलों में तीन दशमलव तीन नौ करोड़ बच्चों और सतासी दशमलव एक आठ गर्भवती महिलाओं का टीकाकरण हुआ है। अच्छा, इस तरह के सवाल वन थर्ड की माइनस मार्किंग में अगर नहीं पढ़े हैं, मोटे मोटे पढ़े हैं, तब भी छोड़ने में ही बहादुरी है, वरना वन थर्ड ले जाएगा। लेकिन अगर पढ़ रखे हैं, अगर एक भी पढ़ रखा, मान लीजिए इसमें पहला पॉइंट सही है, बी भी सही है और डी भी सही है, ये गलत है। ये जो एक लाइन दे रखी है ना, हाल ही के वर्षों में जारी विश्व बैंक की डूइंग बिजनेस रिपोर्ट में भारत की स्थिति बद से बदतर हो गई है, ये गलत है, सुधार हुआ है, सुधार। अच्छा, ये सब आपने नहीं पढ़ा, मान लीजिए ये ब्लंडर आपने जो बाउंसर मार रहा है, पहला बाउंसर मारा, दूसरा बाउंसर, चौथा बाउंसर, लेकिन तीसरा जो है कहीं पढ़ा था आपने, तो स्टेटमेंट सही हो जाएगा ये। तो भारत की रैंकिंग में सुधार हुआ है, बद से बदतर नहीं हुई है, सुधार हुआ है कुछ पॉइंट को छोड़कर। तो देखिए, हाल ही के वर्षों में जारी विश्व बैंक की डूइंग बिजनेस रैंकिंग में भारत की रैंकिंग में काफ़ी सुधार हुआ है, लेकिन अभी भी ऐसी कई श्रेणियाँ हैं जहाँ भारत बहुत पीछे है, जैसे कि व्यवसाय शुरू करना, संपत्ति का पंजीकरण करना, कर भुगतान, अनुबंध लागू करना आदि। तो बद से बदतर नहीं हुई है, सुधार हुआ है। अब आपको देखना है 2019 में या 18 में या 20 में कितनी रैंक है।
क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। प्रत्येक वर्ष तीस जनवरी को वर्ल्ड लेप्रोसी डे मनाया जाता है। इस दिन भारत में निम्नलिखित में से किसकी पुण्यतिथि मनाई जाती है? एक प्रश्न तो ये बन गया कि विश्व कुष्ठ दिवस कब मनाया जाता है, तो तीस जनवरी को मनाया जाता है। और इस दिन किसकी पुण्यतिथि मनाई जाती है? महात्मा गांधी जी की, बापू। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो देखिए, भारत में प्रत्येक वर्ष महात्मा गांधी की पुण्यतिथि तीस जनवरी को विश्व कुष्ठ दिवस यानी वर्ल्ड लेप्रोसी डे मनाया जाता है। और इस दिन महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पड़ती है एक तरह से देखा जाए तो, और भारत में महात्मा गांधी की पुण्यतिथि मनाई जाती है। कुष्ठ रोग दिवस भी मनाया जाता है, विश्व में भी कुष्ठ रोग दिवस मनाया जाता है। अब इनकी हत्या किसने की थी? 1948 में 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने गोली मारी थी, सभी को पता होगा। अच्छा, इस दिन को फ्रांसीसी मानवीय राउल फोलेरो ने महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देने के लिए चुना था, जिन्होंने कुष्ठ रोगों से पीड़ित लोगों की सहायता की थी। ठीक है, वर्ल्ड लेप्रोसी डे कुष्ठ रोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हर साल जनवरी के अंतिम रविवार को मनाया जाता है। वर्ष 2020 के वर्ल्ड लेप्रोसी डे का विषय या थीम इम्पोर्टेंट है, क्या है? Leprosy is not what you think, leprosy is not what you think. ठीक है, तो विश्व कुष्ठ दिवस के दिन जो है महात्मा गांधी की पुण्यतिथि मनाई जाती है और व्यक्ति का नाम है राउल फोलेरो, जिन्होंने इस दिन को कुष्ठ दिवस मनाने का निर्णय लिया क्योंकि वो सहायता करते थे कुष्ठ रोगों से पीड़ित लोगों की। और हर साल जनवरी का अंतिम रविवार कुष्ठ विश्व कुष्ठ दिवस के रूप में मनाया जाता है, इस बार तीस जनवरी को। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। संयुक्त अभ्यास संप्रीति के संदर्भ में कौन सा सही है? देखिए, यह संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच है। दूसरा स्टेटमेंट है, इसका नवा संस्करण जनवरी 2020 में कोलंबो में आयोजित किया गया श्रीलंका के। वैसे तो यह द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास है, किंतु पहली बार यानी जनवरी 2020 में इसमें अमेरिका भी शामिल हुआ था। क्या ये तो बड़ा घुमा घुमा के स्टेटमेंट मारे हैं। देखिए, पहली बात तो पहले से एलिमिनेट होगा ये। यह संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और बांग्लादेश के बीच है संप्रीति, भारत और बांग्लादेश के बीच है, श्रीलंका के बीच नहीं है, तो करिए एलिमिनेट।
वैसे तो ये द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास है, किंतु जनवरी 2020 में इसमें अमेरिका भी शामिल नहीं हुआ। द्विपक्षीय ही है ये, कोई शामिल नहीं हुआ, ना अमेरिका ना कोई दूसरा देश। तो तीसरा भी गलत है। इसका नवा संस्करण जनवरी 2020 में कोलंबो में नहीं बल्कि उमरोई मेघालय में आयोजित हुआ था। कोई भी सही नहीं है, सारे के सारे गलत हैं। डी है इसका आंसर। तो उपरोक्त में से कोई भी कथन सत्य नहीं है। भारत और बांग्लादेश के बीच होने वाला संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास संप्रीति का नवा संस्करण मेघालय के उमरोई में आयोजित किया गया, ठीक है। और संप्रीति भारत और बांग्लादेश के बीच एक महत्वपूर्ण द्विपक्षीय रक्षा सहयोग प्रयास या अभ्यास है, जिसकी मेजबानी दोनों देश बारी बारी से करते हैं। संयुक्त राष्ट्र चार्टर के तहत संयुक्त अभ्यास के दौरान कमांड पोस्ट एक्सरसाइज और फील्ड ट्रेनिंग एक्सरसाइज की गई। इसके अलावा दोनों सेनाओं की टुकड़ियाँ आतंकवाद रोधी अभियान का अभ्यास भी किया। मेघालय के उमरोई में आयोजित किया गया नवा संस्करण था संप्रीति भारत और बांग्लादेश, याद रखिए। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, गूगल ने भारत के नागरिकों में समाचार साक्षरता बढ़ाने के लिए एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की अनुदान राशि देने की घोषणा की है। इस अनुदान राशि से वरिष्ठ पत्रकार, वरिष्ठ रिपोर्टर्स और पत्रकार वरिष्ठ रिपोर्टर्स और पत्रकारों का एक मजबूत नेटवर्क तैयार किया जाएगा, जो भारत में फेक न्यूज़ को बंद करने की दिशा में कार्य करेगा। क्या यही उद्देश्य है या कोई और उद्देश्य है इसका? यही उद्देश्य है, करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, गूगल ने भारत के नागरिकों में समाचार साक्षरता यानी न्यूज़ लिटरेसी अमंग इंडियंस बढ़ाने के लिए एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की अनुदान राशि देने की घोषणा की है। गूगल कहता है कि इस अनुदान राशि से वरिष्ठ रिपोर्टर्स और पत्रकारों का एक मजबूत नेटवर्क तैयार किया जाएगा, जो भारत में जाली समाचारों यानी फेक न्यूज़ को बंद करने की दिशा में कार्य करेगा। ये फंडिंग गूगल की व्यापक मीडिया साक्षरता के 10 मिलियन डॉलर की प्रतिबद्धता का हिस्सा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन World Games Athlete of the Year पुरस्कार 2019 जीतने वाली विश्व की पहली महिला हॉकी खिलाड़ी बन गई हैं और भारत की हैं ये? क्या है इनका नाम? देखिए, स्मृति मंधाना तो क्रिकेट खेलती हैं, दीपा मलिक शॉटपुट पैरा एथलीट हैं, झूलन गोस्वामी क्रिकेट, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Rani Rampal.
कैप्टन भी हैं ये वुमेन इंडियन हॉकी टीम की, ये है रानी रामपाल। तो देखिए, भारतीय महिला टीम की कप्तान रानी रामपाल प्रतिष्ठित World Games Athlete of the Year पुरस्कार 2019 जीतने वाली दुनिया की, संसार की, विश्व की पहली महिला हॉकी खिलाड़ी बन गई हैं। यह पुरस्कार सामाजिक कार्य और उचित व्यवहार के साथ उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए दिया जाता है। इन्होंने किया है हॉकी में। 25 वर्षीय रानी 15 साल की उम्र से भारतीय महिला हॉकी टीम का हिस्सा रही हैं और अब तक राष्ट्रीय टीम के लिए 240 स्पर्धाओं में हिस्सा ले चुकी हैं ये। यह जापान के हिरोशिमा में आयोजित फिच वुमेन सीरीज़ में, सीरीज़ के फाइनल में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट भी रही थी और इम्पोर्टेंट है, हाल ही में रानी रामपाल को पद्मश्री और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2019 में चार पांच कैटेगरी में अलग अलग मिला है, जैसे हॉकी में रानी रामपाल को और क्रिकेट में रोहित शर्मा को, मरियप्पन थंगावेलू पैरा एथलीट। ये सब चीज़ें याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, करा चुका हूँ, बार बार लाएंगे स्टेटमेंट अलग अलग बनाकर एग्जाम से पहले। तो कुछ इंपॉर्टेंट दस प्रश्न थे, अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिए। दो से तीन सेट एक दिन में दिए जा रहे हैं, प्रैक्टिस करते रहिए। धन्यवाद।